येत्या 20 नोव्हेंबर रोजी नागपूरच्या श्रद्धानंद अनाथालय येथे आगळी वेगळी दिवाळी मिलनच्या कार्यक्रमाचे आयोजन करण्यात आले असून या अनाथाश्रमबद्दल माहिती दिली आहे श्रद्धानंद अनाथालयाचे व्यवस्थापक आणि कॅटचे राष्ट्रीय अध्यक्ष बी सी भारतीया यांनी।
दर्शकों, आप सभी को दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं। दीपावली हर किसी ने मनाई होगी और दीपावली में लक्ष्मी माता ने आपको भरपूर आशीर्वाद दिया होगा। खुशियों से दीपावली मनी है, लेकिन 20, अ, तारीख को, आने वाली 20 तारीख को एक और दीपावली मनने जा रही है जो श्रद्धानंद अनाथालय के बच्चों के साथ मनाई जाने वाली है, जिसका निमंत्रण तो सभी मीडिया कर्मियों को आ गया है, कई लोगों को आ गया है, लेकिन ये दीपावली क्यों खास होने वाली इसकी जानकारी देने के लिए हमारे साथ है बीसी भरतिया, जो कैट के राष्ट्रीय अध्यक्ष भी है और श्रद्धानंद अनाथालयों से वर्षों से जुड़े हुए हैं। तो उनसे ही बात करते हैं और उनसे ही जानेंगे कि इस अनाथालय की दीपावली की क्या खास विशेषता है। सर, अ, दीपावली की आपको VKB परिवार की तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं।
धन्यवाद। सबको दीपावली की शुभकामनाएं। माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद सबके ऊपर बना रहे, आरोग्य काया रहे।
अ, 20 तारीख को जो कार्यक्रम है, अ, वर्षों से हम देखते आ रहे श्रद्धानंद अनाथालय से बहुत करीबी रिश्ता रहा है आपका। कई कार्यक्रम हुए, कई लोगों की आपने शादियां करवा दी है, कई बच्चे सेटल हो गए। बच्चों में एक अलग सा उत्साह होता है जब हम अनाथालय जाते हैं, तो जब करीब से देखते हैं इस अनाथालय को तो क्या
देखिए, मेरा समाज के सभी लोगों से एक ही कहना है कि दूसरे की खुशी में अपनी खुशी देखें। अंधेरे में जो बैठे हैं जरा उन पर भी नज़र डालो और रोशनी वालो। उ-, बच्चे जब खेलेंगे, बच्चे जब उत्साह बनाएंगे, उसी समय हमारी सही मायने में दिवाली है। हम व्यापारी लोग हैं, समाज के उत्थान के लिए हम लोग काम करते हैं। हर साल ये 95 साल पुराना अनाथालय, लड़कियों का अनाथालय है, 95 साल पुराना। हम लोग हर साल दीपावली मिलन कार्यक्रम वहीं पर मनाते हैं, गीत संगीत के साथ मनाते हैं। बच्चे नाचते हैं, उनकी खुशियां देखकर हमें जो खुशी होती है, हम समझते हैं यही सही दिवाली है।
व्यापारियों के साथ आप, अ, व्यापार, नागपुर के व्यापार के साथ आप जुड़े हुए हैं, कई वर्षों से लगे हुए हैं। इस अनाला, अनाथालय से कितने वर्षों से आपका ताल्लुक है और किस तरह से जुड़ना हुआ, और आज जब यहाँ पर जुड़कर कई सारे, अ, मुकाम ये हासिल कर लिए तो कैसा लगा?
देखिए, ऐसा है कि इस अनाथालय के बारे में कुछ चर्चाएं थी, हाई कोर्ट में केसेस भी चल रहे थे। मुंबई हाई कोर्ट मुंबई में ये तय किया गया कि नागपुर में मैंने भी इसकी जवाबदारी लेना चाहिए, करीब 10-12 साल पुरानी बात है। तो मुंबई हाई कोर्ट ने मुझे यहाँ पर एक ट्रस्टी के रूप में नियुक्त किया।
हालात कोई बहुत अच्छे नहीं थे, मगर मेहनत करके और समाज के सब लोग मेरे साथ खड़े रहे और आज भगवान का आशीर्वाद है, अनाथालय बहुत अच्छा है। 200-250 लड़कियों का कन्यादान मैंने ही किया होगा। जब भी लड़कियां हमारी बड़ी हो जाती है, 3-4 लड़कियों का मिला के हम लोग सामूहिक विवाह करते हैं, पूरा समाज साथ में आ जाता है, 1000 से ज़्यादा लोग जमा होते हैं, बच्चियों को आशीर्वाद देते हैं और उन, वो आज एकदम अच्छे से अपने परिवार के साथ सुखी हैं। उनके बच्चे भी हो गए, वक्त आया हम भी जाते हैं और वो भी लड़कियां बच्चे लेके हमारे पास आती है और एक पारिवारिक रिश्ता इन बच्चियों के साथ हमारा बना हुआ है।
बत्या जी, हमने देखा है कि कई बार जब श-, अ, शादी समारोह होते हैं इन अनाथ बच्चियों के, अ, हालांकि उनको अनाथ तो नहीं कहना चाहिए क्योंकि उसके, उनके पेरेंट्स आप होते हैं, इन बच्चियों के जब, अ, शादी समारोह होते हैं तो एक आंसू भर आता है मन में। खुद की बेटी जब, अ, विदा होके जाती है तो मन में कुछ अलग सी उलझन चलती रहती है। आज जब 250 के करीब शादियां हो चुकी है जब, तो उनकी मॉनिटरिंग करना, मतलब वो खुश है या नहीं, अपने परिवार में कोई तकलीफ तो नहीं है क्या, वो भी उसके बाद देखा जाता है, मतलब सदा, सदा के लिए रिश्ता है।
नहीं देखिए, ऐसा है, मैं आपको बता दूं, बच्चे अनाथ होंगे जब तक हमारी प्रीमाइसिस में नहीं आए। हमारे यहाँ आने के बाद वो अनाथ नहीं है, उनके पूरे पेरेंट्स हम लोग की जवाबदारी है, पूरे ट्रस्टियों की जवाबदारी है और एक अच्छे घरेलू वातावरण में सब बच्चे रहते हैं। जहाँ तक शादी की बात है और कनेक्शन की बात है, मैं आपको बता दूं कि हम बच्चे भी गोद देते हैं और श-, शादियाँ भी होती है। शादी हो गई, हमारा नाम नहीं जाना चाहिए उसके साथ, बच्चा जाना चाहिए। कहीं भी आजीवन उसके ऊपर ऐसा स्टैंप नहीं लगा रहना चाहिए कि वो हमारे यहाँ से आई है। तो हम लोग एक साल तक सिर्फ मॉनिटरिंग करते हैं कि वो खुश है कि नहीं है। एक साल होने के बाद हम लोग ना तो उसको कोई बधाई का पत्र देते हैं, ना जन्मदिन का पत्र देते हैं, हम हमारे साथ उसका डिस्कनेक्ट कर देते हैं और वो अपना जीवन सुखी जीवन जिए, यही हम प्रार्थना करते हैं। उसके ऊपर ये दाग नहीं लगना चाहिए कि वो कहाँ से आई है। ज-, जहाँ पर मैं उदयपुर गया था, उदयपुर के पास एक गांव में गया था, क्योंकि वहाँ था कि भाई इसके माँ बाप तो आए नहीं, वो रिसेप्शन करना चाहते। हम यहाँ से उदयपुर गए, मिठाई फल लेके गए, मारवाड़ी स्टाइल से लेके गए और हम वहाँ पर उसके पेरेंट्स के तरीके से खड़े रहे। वो जो आदमी वो बच्ची को शादी करके ले गया था, वो बड़े उत्साह से बोलता था कि भाई मेरे लड़के के, अ, ससुर और सास आए हैं। ये जो मैसेज है, ये समाज में जाना बहुत ज़रूरी है।
बत्या जी, सबसे बड़ी बात अगर, अ, की जाएगी तो एडॉप्शन एक बहुत अच्छी बात है। अ, एडॉप्शन को लेकर कई तरह के सवाल पारिवारिक तौर पर खड़े किए जाते हैं, लेकिन आज भी समाज में ऐसी जनजागृति होनी, होनी चाहिए, लेकिन वो हो नहीं पाती क्योंकि जिनको बच्चे नहीं होते उनको कई लोग, कई बुद्धिजीवी लोग कहते हैं कि आप एडॉप्ट कर लो अनाथालय से बच्चा, लेकिन वो मानसिकता बन नहीं पाती। क्या लगता है समाज का इस ओर एडॉप्शन के ओर नज़रिया कुछ अलग?
नहीं, देखिए, अडॉप्शन दिन पे दिन बढ़ता जा रहा है। निश्चित रूप से पहले कहीं संकोच रहता था। तुम एक कुत्ते के बच्चे को पाल सकते हो, इंसान के बच्चे के लिए तुम डर रहे हो। आपको ये समझना चाहिए, कहीं ना कहीं एक मानसिकता थी कि वो किसी और का बच्चा है, मगर अब वो मानसिकता समाप्त हो गई। हमने देखा जो पेरेंट्स अडॉप्ट करते हैं वो उसको अपने बच्चे से ज़्यादा प्यार करने लग जाते हैं। और पहले तो छः महीने नौ महीने में बच्चा मिल जाता था, अब अडॉप्शन की इतनी डिमांड है कि छः छः साल लग रहे हैं, बच्चे नहीं मिल रहे। ये बताता है कि समाज में जहाँ तक कि गोद लेने की प्रथा है ये बहुत ज़्यादा बढ़ती जा रही है। और जो बच्चे समय पे शादी नहीं कर रहे, बड़ी-बड़ी उम्र में जाके शादी कर रहे हैं, स्ट्रेस में हैं, उनको बच्चे नहीं हो रहे। ऐसी परिस्थिति में उनके पास कोई चारा नहीं रहता, वो ले जाते। और मैं आपको एक चीज़ और बोलूँ, डिमांड लड़कियों के अडॉप्शन की ज़्यादा है लड़कों से। हमारे पास जो लोग आते हैं, लड़कियां मांगने आते हैं, लड़के मांगने भी आते हैं, मगर ज़्यादा लड़कियां मांगने आती हैं।
20 नवंबर के कार्यक्रम की खैर बात कर लेते हैं। 20 नवंबर का कार्यक्रम है, एक अनोखा कार्यक्रम। बड़े-बड़े वीआईपी के साथ दीपावली मिलन देखा है, बड़े-बड़े ऑफिसर्स के साथ दीपावली मिलन देखा है, कई सारे राजनीतिक लोगों का हमने दीपावली मिलन देखा। ये दीपावली मिलन क्यों खास है, क्या कहेंगे?
मैंने जैसे कहा ना, देखिए, आज़ादी देश को मिली यानी देश में रहने वाले हर नागरिक को मिली। बड़ा छोटा पैसा बड़ा नहीं हो सकता, हमारा व्यवहार बड़ा है। वो भी समाज के वही उतने ही इम्पोर्टेंट घटक है जितना कोई पैसे वाला होगा। तो हम समाज को ऐसे काट नहीं सकते कि ये कम पैसे वाले हैं तो ये हमारे साथ नहीं मिलेंगे, और निश्चित रूप से उन, उनको संकोच आ सकता है हमारे साथ मिलने। तो हमें हाथ बढ़ाना पड़ेगा, हमें उनसे दोस्ती करना पड़ेगा और हमें उनको बताना पड़ेगा कि आप और हम एक है। किसी के पास कुछ ज़्यादा रहता है, किसी के पास कुछ ज़्यादा रहता है, किसी के पास शक्ति ज़्यादा रहती है, किसी के पास कौशल, किसी के पास पैसा, मगर पैसा ही सब कुछ नहीं हो सकता। इसलिए हम सब समाज के लोग एक समान रहेंगे, दूसरे की खुशी में अपनी खुशी देखेंगे, उस दिन मेरा देश महान बन जाएगा, ऐसा हमारा मानना है। इसलिए हम नागपुर के व्यापारी टीम कैट नागपुर की तरफ से हर साल इन बच्चियों के साथ हम लोग दिवाली मनाते हैं। हमारा एकल श्री हरि भी एक है, उसमें हम लोग झोपड़पट्टी वालों के साथ मिलकर हम लोग धर्म का भी काम करते, पूजा का भी काम करते और एक दोस्ताना भी बना के रखते। ये हमारा उद्देश्य है।
एक अंतिम सवाल, सौभाग्यशाली मानते हैं कि ये कार्य के लिए परमेश्वर ने आपको चुना है?
मुझे हमेशा ऐसा लगता है, और कई लोग मेरे को टोकते भी हैं कि यार तूने ही ठेका लिया है क्या, गाय की सेवा करना है तेरा ही नाम आता है, व्यापारियों के काम करना है तेरा ही नाम आता है, और ये लड़कियों का अनाथालय चलाने का भी तेरा ही नाम आता है। तो कहीं ना कहीं भगवान शायद चाहता हो कि मेरे माध्यम से ये कार्य हो, इसलिए हर जगह मेरा नाम आता है। मेरा इसमें कोई योगदान नहीं है, प्रभु करवाता है वो हम करते हैं। मैं खुद स्वयं होके मैंने कभी ऐसी इच्छा नहीं रखी।
तो परमेश्वर की इच्छा के सिवा कुछ नहीं होता, प्रभु जो करवाता है उसके कार्य वो कर रहे हैं। नसीब नसीब की बातें बीसी भरतिया जी नागपुर के प्रतिष्ठित व्यापारी वर्ग में से आते हैं, कैट के अध्यक्ष हैं और नागपुर की प्रतिष्ठा के एक मात्र गवाह भी हैं। बीस नवंबर को जो कार्यक्रम है श्रद्धानंद अनाथालय में, वो उसमें आप सभी आमंत्रित हैं, जरूर आइए। और उन
शाम को साढ़े शाम को साढ़े सात बजे के बाद सोमवार 20 नवंबर को आप सब आमंत्रित है।